एक धमकी भरा मेल और देश भर के एरपोर्ट पर अलट जीहां एक बार फिर से जयापॉर इंटरनेशनल एरपोर्ट को बम से उड़ाने के धमकी भरा इमेल भीजा गया इमेल मिलते ही एरपोर्ट पर हड़कम अज गया है इरपोर्ट देखे ज्रैपूर इंटरनेश्टर एयरपोर्ट पर दुपहर एक बचकर 21 मिनट पर एक मेल CISF की ओफिशल आईडी पर आया मेल में लिखा था कि दुनिया के सबसे ताकतवर देशों से अकेले टक कर लेते हैं सब जगा होगा बूम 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 सुरक्षा एजनसियां ये पढ़ते ही अलर्ट हो गई CISF ने टर्मिनल के अंदर मोर्चा संभाला तो पुलिस एयरपोर्ट के बाहर मोर्चा संभालती दिखी और करीब तीन घंटे तक सर्च ओपरेशन चलाए गया सर्च ओपरेशन पूरा होने और एयरपोर्ट पर किसी तरह का विस्पोठक नहीं मिलने के बाद सभी ने राहत की सांस ली CISF की ओफिशल आईजी पर आए मेल में लिखा था कि याद रखना दुनिया के सबसे ताकत वाले देशों से हम अकेला टक्कर लिया है मेल आने के बाद जैपूर एयरपोर्ट पर सर्च ओपरेशन शुरू हुआ लेकिन कुछ तेर बाद ही पता चला कि मेल सिफ जैपूर एयरपोर्ट पर ही नहीं बलकि देश पर की सौ से अधिक एयरपोर्ट पर भेजा गया अग्यात व्यक्ती ने जब CISF की आईडे पर धमकी भरा मेल भेजा तो जैपूर एयरपोर्ट परसाशन ने भी सर्च ओपरेशन चलाया एयरपोर्ट पर तनाज जवान, पुलिस टीम, बम, निरोधक दस था डॉक्सक्वैट सहीट CISF की टीम ने टर्मिनल 2, टर्मिनल 1 पर सर्च ओपरेशन चलाया सुरक्षा एजनसियों के अलर्ट के बार साइबर की टीमें मेल भेजने वाले की जानकारी जुटाने में लग गई हालागी बिछले कुछ महीनों में जैपुर एएरपोर्ट पर छे बार धमकी भरे मेल भेज़े जा चुकी है 27 दिसंबर 2020, 16 फरवरी 2024, 26 अपरेल 2024, 29 अपरेल 2024, 18 जून 2024, 22 अगस 2024 और 4 अक्टूबर 2024 को धमकी भरा मेल भेजा गया है अग्यात मेल भीजने वाले के खिलाफ जैपुर एएरपोर्ट प्रसाशन की ओवर से एएरपोर्ट पुलिस थाने में मामला दर्च करवाए गया है वही सुरक्षा एजनसियां और साइबर टीमें भी मामले की जांच में जुट गई है आज से पहले जैपुर एएरपोर्ट पे पिछले आठ महीने में छे से जादा धमकी भरे मेल आ चुके हैं लेकिन पुलिस अब तक धमकी भरे मेल भेजने वालों के खिलाफ कोई सुराग नहीं जुटा पाई है ऐसे में इन शरारती तत्व के होसले दिन पर दिन बलंद होते जा रहे हैं ऐसे में आप देखना ये है कि आज बेजे गए मेल के बाद सुरक्ष एजेंसियां और साइबर एकपर्ट किस तरहां से इस शरारती तत्व का पता लगाते हैं कैमरा पर देखन संजे के साथ जिया उद्दिन खान फरस्ट इंडिया नियू जैपूर